सूरी कुमार यादव के साथ टीम इंडिया में हुई नाइंसाफी तो हक मांगने के लिए खड़े होगे प्रोफिसर राम गोपाल यादव यूपी से निकली आवाज ICC तक जाएगी सूर्या का खोया सम्मान वापस दिलाया जाएगा पहले शोपाल ने की तारीफ अब राम गोपाल ने उठा दिया आवाज क्या जैशाह मांगेंगे माफी देखे कैसे टीम इंडिया के सकाई के लिए खड़े हुए सपासंसद और क्यों पूरा देश साथ खड़ा हो गया टीम इंडिया के सबसे खतरनाक खिलाडी और टी-20 में दुनिया के नमबर वन वल्लेबाज सूरी कुमार यादब के साथ बी-सी-सी-ाई ने जो नाइनसाफी की है उसको लेकर आबाजें बुलंद होती जा रही हैं नकेवल क्रिकेट फैंस सूरिया के करियर के लिए फिक्रमंद हैं बलकि यूपी की राजनीत के बड़े चेहरे भी आग बबूला हो गए हैं समाजवादी पार्टी के राज़्टे महासचेव और राजसबासांसत प्रॉफिसर राम गोपाल यादब ने खुले तोर पर सूरिया के हग के लिए आबाज बुलंद कर दी है और कहा है कि खेलों में राजनीत के चलते सूरिया के साथ नाइनसाफी हुई है और इसके लिए बी-सी-सी-ाई खुद जिम्मेदार है उनका सीधा निशाना इस बात को लेकर भी था कि आखिर क्यों सूरिया को भरपूर मौके नहीं दिये जा रहे और क्यों इतनी देरी से उसको टीम में शामिल किया गया पहले आप खुद राम गोपाल यादव ने जो कहा है वो सुनिए और फिर हम आपको बताएंगे कि क्रिकेट के जानकार और फैंस भी इसको लेकर क्या कुछ कह रहे हैं सूरिकुमार यादव बत्तिस साल की उमर में उसको खिलाने का मौका मिला इसका अगर तीन-चार साल से ज़्यादा खेली नहीं सकता अगर खिला है तो तो इस देश में होता रहा है हर छेत्र में अब उसमें जो है कई बार बहुत होनहार लोगों की निकलेक्ट कर देते नदर अदाज कर देतें तो हमेशा से आरोप लगते रहें कि कुछ लोगों को अच्छे लोगों को नहीं लिया जा रहा है अब कुछ सेफारिस के बल पर लिये जा रहे हैं और अब तो पूरी तरह से पॉलिटिकलाइज हो गए इस सारे संग्ट तभी तो कुछ लोग कहते हैं कि राजनेते दलों के लोग जो हैं खेल संग्टों में राजनेते दल के नेताओं को नहीं होना चाहिए मैं उससे सहमत हूं हर एक क्रिकेट में देखिए तो कोई नेता होगा तो सुना आपने राम गोपाल यादव ने साफ शब्दों में कहा कि खेलों में नेताओं का खेल सब कुछ बिगाड़ रहा है भारतिय क्रिकेट टीम के स्टार क्रिकेटर सूरी कुमार यादव का उधारण देते हुए कहा कि राजनीती ही वजए है कि इतने बेहतर खेलाड़ी का 32 साल की उम्र में पदार पड़ हुआ इधर राम गोपाल यादव ने सूरिया के लिए ये बाते कही तो उधर सोशल मीडिया पर फैंस भी सूरिया के साथ खड़े दिखाई दिये सूरिया जिस तरह से गेंदबाजों की बखिया उधेरते हैं उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो किस इस तरके बल्लेबाज है इंटरनेशनल क्रिकेट में उन्हें देर से मौका दिये जाने पर लगातार बहस भी इसलिए जारी है पाकिस्तान के पूर्व लेग स्पिनर दानिश कनेरिया का भी मानना है कि सूरिकुमार यादब के साथ नाइनसाफी हुई है कनेरिया ने अपने यूट्यूब चैनल पर कहा कि भारतिये चेन करताओं ने सूरिकुमार के 5 साल खराब किये हाला कि उन्होंने बड़े लेवल पर लगातार दमदार प्रदर्शन करते हुई कोई हुए वक्त की भरपाई करने की कोशिश की है और अपना दमखम दिखाया है हम जहां कहीं भी देखते हैं हर एक्सपर्ट सूरिकुमार के बारे में ही बात कर रहा है आईपील 2020 में सूरिकुमार केबल आठ मैच ही खेले थे लेकिन इतने ही मैचों में उन्हें ने तीन सो से अधिक रन बना दिये थे आईपील के फॉरण बाद उस्ट्रेलिया का दोरा था लेकिन सूरिया को टीम में जगए नहीं मिली इसके बाद धाकर बल्लेबाज ने कहा था कि हर बार जब भारतिया टीम गोशित होती है तो उनके पिता हर अखवार और वेबसाइट पर मेरा नाम खोचते हैं लेकिन उन्हें निराशा हात लगती है हाला कि अपनी सफलता के बाद से सूरिया का अंदाज बदल गया है सूरिकुमार यादव ने हाली में अपनी शांदार फॉर्म के बारे में खोलासा करते हुए कहा कि पिछले चार सालों से मैंने एक रूटीन का पालन किया है जो मेरे लिए अच्छा रहा है मैच से एक दिन पहले मैं छुटी लेना पसंद करता हूं मैच से दो दिन पहले ही अभ्यास करता हूं मैच की पूर्व संध्या पर मैं सिर्फ अपनी पत्नी के साथ समय बिताता हूं और क्रिकिट के बारे में पिलकुल भी बात नहीं करता बेरो रिपोर्ट मीडिया हल चल